Kisan भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे सरसों में लगने वाले ख़तरनाक रोगों के बारे में, जो बहुत ही ख़तरनाक हैं और हमारा एवरेज घट जाता है। पहले हम धीरे धीरे इनको समझेंगे ये क्या चीज़ होती है। किसान भाइयों, ये इस तरीके से सफ़ेद सफ़ेद पत्ते जब हमारी सरसों में दिखाई देने लगे तो समझो कि ख़तरे की घंटी बज चुकी है। ये ख़तरनाक रोग दस्तक दे चुके हैं। इन रोगों को अगर समय से आपने कंट्रोल कर लिया तो अच्छा रहेगा, नहीं तो ये धीरे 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 नीचे से स्टार्ट होता है। जो नीचे के पत्ते होते हैं उनसे स्टार्ट होता है और ऊपर की तरफ ये चलता है और धीरे धीरे ये फलियों तक, फूलों तक पहुंच जाता है, जिससे भारी नुकसान होता है और उपज में भी बहुत ही ज़्यादा गिरावट होती है। किसान भाइयों, सरसों में तीन रोग बहुत ही ख़तरनाक आते हैं। सबसे पहला है काला धब्बा रोग, जिसे इंग्लिश में अल्टरनेरिया ब्लास्ट कहते हैं। दूसरा किसान भाइयों, ये आप देख रहे हैं सफ़ेद रतुआ कहा जाता है इसको, वाइट रस्ट इसे इंग्लिश में कहा जाता है। तीसरा किसान भाइयों, सरसों में आने वाला रोग जो खतरनाक है वो तना गलन रोग होता है, जिसे इंग्लिश में स्केलेरोटिनिया कहा जाता है। ये देखिए किसान भाइयों, ये रेतुआ जो सफ़ेद रेतुआ जो वाइट रस्ट होता है उसके कारण ये देखिए डंडी यहाँ से बिल्कुल ऐसे ऐंठ सी गई है, मुड़ सी गई है और ऊपर फलियों तक, फूल तक इसका असर पहुँच चुका है। फूल ये सारे ख़राब हो चुके हैं, ऐंठन आ गई है, इनमें फली नहीं बनेगी। अगर समय से इसमें दवाई का स्प्रे ना किया तो ये रोग तेज़ी से बढ़ेगा। किसान भाइयों, इसमें हाईमिल के नाम से दवाई आती है, जिसके अंदर मैनकोजेब चौंसठ परसेंट होता है, प्लस उसके अंदर मेटालेक्सिल आठ परसेंट डब्ल्यू पी होता है। किसान भाइयों, ये सबसे बेस्ट दवाई है। इसका आप स्प्रे एक टंक पंद्रह लीटर की टंकी में तीस ग्राम डाल करके कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप इसमें स्टिकर मिला लेंगे तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जय जवान जय किसान।